Hello students, welcome to my YouTube channel. हम आज सेल के एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेली के बारे में डिस्कस करेंगे जो है ribosome. Ribosome को जॉर्ज पैलेट नाम के साइंटिस्ट ने 1955 में डिस्कवर किया था। Ribosome को अगर हमें सेल के अंदर देखना है तो वो साइटोप्लाज्म और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर दिखाई देते हैं। सेल के अंदर जो छोटे-छोटे ग्रैन्यूल्स दिखाई देते हैं वो होते हैं ribosome. Ribosome को पहले ग्रैन्यूल्स ही कहते थे, पर after invention of electron microscope scientist ने ये जाना कि ये जो ग्रैन्यूल्स है ये प्रोटीन और राइबोसोमल आरएनए से बने हुए हैं, तो इस वजह से ये ग्रैन्यूल को आगे चल के ribosome कहने लगे। पूरे सेल में ribosome ही एक ऐसे साइट है जहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस होता है और ये जो प्रोटीन है ये प्रोटीन पूरे सेल के फंक्शनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो प्रोटीन सिंथेसाइज के सिर्फ और सिर्फ एक ही साइट है, that is ribosome. Now there are two types of ribosome on the basis of their location. First is bound ribosome. तो जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर ribosome अगर अटैच है तो वो टाइप को बाउंड ribosome कहते हैं। और दूसरा जो टाइप है वो होता है साइटोसोल में फ्रीली सस्पेंडेड दिखाई देता है ribosome, तो उस वजह से वो टाइप के ribosome को फ्री ribosome कहते हैं। Ribosome दो अनइक्वल सब यूनिट से बनता है, that is small sub unit और लार्ज सब यूनिट। अब ribosome ये यूकैरियोटिक सेल में as well as prokaryotic cell में भी दिखाई देते हैं। फ़र्क इतना है कि यूकैरियोटिक सेल में जो ribosome है वो 80S ribosome होते हैं और प्रोकैरियोटिक में जो ribosome है वो 70S के होते हैं। तो ये जो S है ये यूनिट होता है, that is Svedberg. ये साइज और डेंसिटी बताता है। तो इस वजह से यूकैरियोटिक में जो ribosome है वो साइज और डेंसिटी से बड़े हैं as compare to prokaryoticribosome. Eukaryotic cell के अंदर दो ऐसे सेल ऑर्गेनली है, that is mitochondria और प्लास्टिड। उनके पास उनके खुद के ribosome होते हैं क्योंकि उनके पास खुद के डीएनए होते हैं। बट ये जो ribosome है वो 70S ribosome होते हैं। एक्चुअली यूकैरियोटिक सेल में 80S ribosome होते हैं, पर ये सेल ऑर्गेनली में 70S टाइप के ribosome होते हैं।
तो यूकैरियोटिक में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और साइटोसोल में 80S के ribosome होते हैं और सेल ऑर्गेनेली के पास दैट इज mitochondria और प्लास्टिड्स के पास 70S टाइप के ribosome होते हैं। और प्रोकैरियोटिक्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ 70S ribosome होते हैं। तो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर ये टॉपिक आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और ये वीडियो शेयर कीजिएगा। Thank you.